Hello my brother and sister, Saeeda informative channel में आपका welcome है। आज मैं part 2 लेकर आई हूँ कि आपको Benefit calculator के ज़रिए कैसे अपना बेनिफिट चेक कर सकते हैं, Universal credit या old benefit comparison कैसे कर सकते हैं। तो उसके लिए please like and subscribe, video को एंड तक देखें, तभी आपको सही इन्फॉर्मेशन मिल सकेगी। तो आज मैं आपको बताती हूँ कि Benefit calculator करना क्यों ज़रूरी है, क्योंकि बहुत से लोग नहीं पता, जो ऑलरेडी बेनिफिट ले रहे हैं उनको भी नहीं पता कि हमें अगर Universal credit में हम अपना ट्रांसफ़र करेंगे तो हमें हो सकता है ज़्यादा बेनिफिट मिल सके और हो सकता है हम कम बेनिफिट ले रहे हैं। तो इसलिए आप लाजमी इस वीडियो को देखें। आज मैं इसका part 2 बनाने लगी हूँ। उसमें जो है मुख्तलिफ़ तरह की मैं इंफॉर्मेशन दूँगी, यानी रैंडम इंफॉर्मेशन दूँगी सबकी, जो इनकम सेलेक्ट करूँगी या बंदे सेलेक्ट करूँगी, जो नाम है, एजेस हैं, सब कुछ रैंडम होंगी, यानी फ़ेक होगी, यानी कोई कंफर्म नहीं होगी। मुख्तलिफ़ तरह के लूँगी ताकि आपको मैं एक्सप्लेन कर सकूँ या आपको बता सकूँ कि कैलकुलेट कैसे करना है मुख्तलिफ़ सिचुएशंस में। तो उसके लिए आप मेरी पूरी वीडियो देखें। अब मैं आपको लेकर जाऊँगी वेबसाइट पे, उसके Benefit calculator के गवर्नमेंट की वेबसाइट पे लेकर जाऊँगी और आज पॉलिसी एंड प्रैक्टिस के ज़रिए हम कैलकुलेट करेंगे। अब आपने इसको क्लिक करना है पॉलिसी एंड प्रैक्टिस को, ये आपको इसकी वेबसाइट पे ले जाएगा। ये आपको गवर्नमेंट की वेबसाइट पे मिल जाएगा। ये पॉलिसी एंड प्रैक्टिस आप वैसे भी आप कहीं पे भी लिख के इसको ऑन कर सकते हैं। ये अब हमने देखें इस पेज पे ले आया है। अब आपको लिखा हुआ है कंटिन्यू विदाउट साइनिंग इन। अगर आप साइनिंग नहीं करना चाहते, रजिस्टर नहीं होना चाहते, आप विदाउट रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं तो स्टार्ट कैलकुलेशन के ऊपर आप क्लिक करेंगे, ठीक है। तो ये आपको कैलकुलेशन के ऊपर ले जाएगा। और ये याद रखें ये फ्री कैलकुलेशन है, इसकी कोई चार्जेस नहीं, कोई पैसे नहीं लगते या कोई आपका डेटा रिकॉर्ड नहीं रखता कि अगर आपको हो कि पता नहीं हमारा कोई डेटा रिकॉर्ड रख लेगा, अगर हमको इसमें ऐसी इन्फॉर्मेशन डालेंगे जिससे हमारा कुछ भी लीक हो जाएगा। तो ये बिल्कुल सेफ साइड है, क्योंकि गवर्नमेंट ने अगर सिर्फ अपनी ये वेबसाइट प्रोवाइड की हुई है तो ये बिल्कुल 100% सेफ़ है। तो इसमें आपको किसी चीज़ की जो है ना परेशानी लेने की ज़रूरत नहीं है। तो अब हम इसमें जो है ना पर्सनल इन्फॉर्मेशन देंगे आपकी, आपके हस्बैंड की या आपके पार्टनर की, इधर इन्फॉर्मेशन वगैरह आप देंगे, उनके नाम वगैरह होंगे, मैरिटल स्टेटस है, कहाँ पे आप रहते हैं। अगर आप सिंगल हैं तो फिर आप अपने सिंगल्स के बारे में बताएंगे। इधर मैं रैंडमली एड्रेस वगैरह सेलेक्ट करूँगी, कोई भी जो है हमारे नियर एरिया का है ना एड्रेस मैंने सेलेक्ट कर लिया है, जिस तरह E7 8LS है, नियर जो एरिया है वहाँ पे हमने सेलेक्ट कर लिया। उसके बाद आप जो है ना कि कब इधर जो है आपकी डेट ऑफ बर्थ क्या है और आपके पार्टनर की डेट ऑफ बर्थ क्या है, अगर आपका पार्टनर है, हस्बैंड है, व्हाटसोएवर जो भी है आपके साथ जो रहते हैं, उनकी आप डेट ऑफ बर्थ लिखेंगे, ठीक है। इनकी डिटेल देने के बाद फिर उसके बाद आप अपने बच्चों की इन्फॉर्मेशन भी इसमें देंगे कि अगर आपके कोई बच्चे हैं साथ आपके जो रहते हैं, जो 16 ईयर से कम हैं या 18 ईयर से कम हैं, उनकी आप बेनिफिट भी ले सकते हैं और अप्लाई भी कर सकते हैं। हाँ, जो 16 या 18 ईयर से प्लस जो हो जाते हैं बच्चे, उनके बेनिफिट आप अप्लाई नहीं कर सकते, वो खुद अपने बेनिफिट अप्लाई कर सकते हैं। अब ये मैंने इधर Universal credit का comparison के लिए बोथ ओल्ड सिस्टम भी सिलेक्ट किया और न्यू सिस्टम भी सिलेक्ट किया है। इससे ये पता चल जाएगा आपको कि पुराने बेनिफिट से आपको कितना मिल रहा है और जो नया Universal credit है, जो उन्होंने सारे हाउसिंग बेनिफिट बाकी भी जॉब अलाउंस वगैरह कंबाइन कर दिए हुए हैं, उनसे कितना मिलेगा। उसके बाद आप हाउस होल्ड में आपके कितने बच्चे रहते हैं, या आप 2 हैं या 3 हैं, इधर आप अपनी मर्ज़ी से लिखेंगे, ठीक है। इधर मैं आपको बताऊंगी कि 2 बच्चों को अगर आप सेलेक्ट करेंगे तो आपको हाउसिंग बेनिफिट कितना मिलेगा और अगर 3 बच्चे सेलेक्ट करेंगे तो आपको हाउसिंग बेनिफिट कितना मिलेगा, ठीक है। ये फाइंड आउट मोर पे अगर आपको कुछ पता नहीं चल रहा, कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए, आप इसको क्लिक करेंगे तो वो आपको इसके अंदर ले जाएगा और आपको बताएगा कि इस चीज़ का क्या मतलब है। यानी हर चीज़ आपको डिटेल के साथ बताई हुई है कि इस चीज़ का क्या मतलब है, इससे क्या हो सकता है। अगर आपको किसी दूसरी वेबसाइट पे लेकर जाना होगा वो उधर लिंक देगा ताकि आप दूसरी वेबसाइट पे जाके रीड कर सकें, सर्च कर सकें, यानी आप अपनी पूरी तसल्ली कर सकें। अब ये है अपने बच्चों की डेट ऑफ बर्थ देनी है, चाइल्ड्स की डेट ऑफ बर्थ देनी है। इधर वन बाय वन आप अपने बच्चों की डेट ऑफ बर्थ दें और यहाँ पे मैं रैंडमली डेट ऑफ बर्थ दे रही हूँ, यानी क्योंकि मैंने तो ऑलरेडी अप्लाई किया हुआ है, या हम लेते हैं या नहीं लेते, जो भी है आप लेना चाहते हैं या नहीं लेना चाहते, या देखना चाहते हैं फ्यूचर में हमें कितना मिलेगा, हम कितने बेनिफिट के लिए एलिजिबल हैं, तो वो उसमें सारी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड की हुई है। अब देखें सारी इन्फॉर्मेशन आप लिखने के बाद ये आपको नीचे लेकर जाएगा, उधर पूछेगा कि किसी को डिसेबिलिटी अलाउंस का भी बताया हुआ है कि अगर किसी को डिसेबल है तो उसको अलाउंस ज़्यादा मिलेगा, यानी उसके लिए अलहदा अलाउंस वगैरह होता है। अब ये हाउसिंग के ऊपर ले गया, इससे हाउसिंग प्रॉपर्टी के बारे में पूछेगा, आप रेंटेड हैं, अपना घर है, किराए का घर है, मॉर्गेज पे हैं, शेयर्ड ओनरशिप है, या आप लीज़ पे रहते हैं, या आप होमलेस हैं। इधर आपने अपनी सिचुएशन के मुताबिक सिलेक्ट कर लेना है और कितने बेडरूम में रहते हैं वो भी आपने सिलेक्ट कर लेना है। मैं रैंडमली इधर जिस तरह 2 बच्चे हैं या 3 बच्चे हैं, 2 बेडरूम सेलेक्ट कर रही हूँ। आप 3 भी कर सकते हैं, 4 भी कर सकते हैं, जितने आपके बच्चे हैं उतने सेलेक्ट कर रही हूँ। तो मैं इधर रैंडमली सेलेक्ट कर रही हूँ 2 बेडरूम की। मेजोरिटी लोगों के 2-3 बच्चे ही होते हैं, बहुत ही मैक्सिमम होते हैं जिनके 4-5 बच्चे होते हैं। तो ये रैंडम है कि आप 2-3 सेलेक्ट कर लें, आप 3 भी करके अपना चेक कर सकते हैं। अब क्योंकि 3 बच्चों के आप देख रहे हैं, इधर 3 बच्चों का जो लोकल हाउसिंग अलाउंस है वो आपको 1550 पाउंड बता रहा है, ठीक है। लेकिन जब आपके 2 बच्चे होंगे तो यही लोकल हाउसिंग अलाउंस जो होगा आपको 1300 मिलेगा, क्योंकि जैसे आपके बच्चे इंक्रीज़ होंगे आपके हाउसिंग अलाउंस इंक्रीज़ होता है। लेकिन एक बात याद रखना, हाउसिंग अलाउंस इंक्रीज़ होगा लेकिन आपका जो एलिमेंट है ना बच्चों का क्रेडिट या बच्चों की जो बेनिफिट है वो इंक्रीज़ नहीं होगा, वो सिर्फ 2 बच्चों को देंगे, ज़्यादा बच्चों को नहीं देंगे। जिस तरह आप ये देख रहे हैं 2 बच्चों का मैंने पीछे करके दिखाया है, तो ये आपको ये 1300 दे रहा है। मैं पीछे जाके दोबारा इसको 3 कर दूंगी बच्चों का ना, कि हाउसिंग एलिमेंट जो है आपको 3 बच्चों का नज़र आए। तो वो मैंने अब दोबारा पीछे बैक साइड पे गई हूँ, उधर मैं दोबारा डेट ऑफ बर्थ दूँगी तीसरे बच्चे की, फिर वो नेक्स्ट पेज पे चली जाऊँगी। तो इस चीज़ का आप ध्यान रखना, जितने आप बच्चे होंगे उतना ही आपको हाउसिंग एलिमेंट मिलेगा। हाँ, कोई डिसेबल है, कोई आप फोस्टरिंग कर रही हैं, उसका फिर आपको अलाउंस सेपरेट मिलेगा और उसका आपको रूम के पैसे भी ज़्यादा मिलेंगे, ठीक है। वो एक एक्सेप्शनल केस है, जो फोस्टरिंग कर रहे हैं ये उनके लिए स्पेशली, ठीक है। अब इधर जो है, अब मैं इधर रेंट लिखूंगी। रेंट में फ़र्ज़ करें 2, इधर ज़्यादातर एवरेज जो रेंट है 1300 है, 1400 है जो 2 बेडरूम्स का है, ठीक है। या इधर लोकल एरिया में 1400 भी है, 1500 भी है, लेकिन मैं मिनिमम लिखती हूँ 1300। अब 1300 लिखा है मंथली। उसके बाद जो कौंसिल टैक्स है कि आप कौंसिल टैक्स का बैंड क्या है, बी। मैंने आपको पहले भी वीडियो में शेयर किया था कि मैं इसके ऊपर अलहदा वीडियो बनाऊंगी कि बैंड कैसे आप चेक कर सकते हैं, तो वो भी आपको बताऊंगी। लेकिन फ़िलहाल जो कौंसिल टैक्स का है मैं सेलेक्ट कर लेती हूँ बी। ए जो होता है सबसे कम होता है, बी उससे ज़्यादा, सी उससे ज़्यादा कौंसिल टैक्स होता है। अब ये इसमें बताया हुआ है कि जो सिंगल हैं कि आप डबल रहते हैं, सिंगल ऑक्यूपाइड नहीं है तो नो करेंगे, अगर सिंगल है तो येस करेंगे, तो आप 25% आपको उसको पे कमी मिलती है सिंगल बंदे को। और जिस जो बेडरूम खाली होते हैं यानी घर खाली होता है उसको 50% कौंसिल टैक्स में रिडक्शन मिलती है। अब ये साइकिल उन्होंने पूछी है कि 12 मंथ की साइकिल है कि 10 मंथ्स की साइकिल है, तो मैंने 12 करके उसके ऊपर कौंसिल टैक्स लिख दिया। अब इसमें अर्निंग डिटेल्स हैं। अब इसमें जो अर्निंग डिटेल्स हैं वो भी मैं रेंडमली दे रही हूँ, कोई भी आप उठा के दे दें कि भाई कौन सी है। अब इसमें ग्रॉस इनकम और नेट इनकम पूछ रहे हैं। अब बहुत से लोगों को नहीं पता कि ग्रॉस इनकम क्या होती है और नेट इनकम क्या होती है। तो इधर मैं आपको स्पेशली बताना चाहती हूँ ये फाइंड आउट मोर में जाके कि ग्रॉस इनकम वो होती है जिसमें जब आपकी सैलरी में से पेंशन कट जाती है तो फिर आपकी जो होती है टैक्स और national insurance कटने से पहले जो इनकम को ग्रॉस इनकम कहते हैं। और नेट इनकम वो होती है जब आपकी पेंशन और national insurance और टैक्स कट जाए, जो एंड पे जो इनकम रह जाती है उसको नेट इनकम कहते हैं। तो होप आपको समझ आ गई होगी कि ग्रॉस इनकम और नेट इनकम क्या होती है। अब इधर मैं रेंडमली कोई भी इनकम लिख देती हूँ, जिस तरह 28,800 या आप 27,000 लिख दें, 25,000 लिख दें या 16,000, जिसकी जितनी है आप उतनी लिख दें, ठीक है। ये मैं रेंडमली लिख रही हूँ। तो इसके बाद आप इसको अपने आवर्स लिखेंगे, वीकली आवर्स कितने हैं, किसी के 15 होते हैं, किसी के 16 होते हैं, 20 होते हैं। मैं इधर 37.5 लिख रही हूँ, आप 40 भी लिख सकते हैं। मुख्तलिफ आवर्स लिख के आप बता सकते हैं लोगों को। तो अब जो कंट्रीब्यूशन बेनिफिट के लिए आप एलिजिबल हैं कि नहीं है, ये वो बेनिफिट होते हैं कि जो लोग पहले जॉब करते रहे हैं लेकिन बाद में किसी वजूहात की वजह से जॉब चली गई है, तो वो ये उनके लिए होता है। इसके ऊपर भी मैं एक वीडियो बनाऊंगी और आपको बताऊंगी कि ये कैसे अप्लाई करना है और कौन लोग इसके लिए एलिजिबल होते हैं और इसमें national insurance credit क्या होता है। तो उसके लिए भी ये इन्होंने हेयर का दिया हुआ ऑप्शन नीचे, तो यहाँ पे अगर आप हेयर पे क्लिक करेंगे तो ये आपको एक नई वेबसाइट पे ले जाएगा और वहाँ पे जाके आप चेक कर सकते हैं कि आप इस स्कीम के लिए एलिजिबल हैं कि नहीं हैं। ये देखें, जिस तरह ये मैंने इधर क्लिक करके आपको दिखाया है कि इधर आप जब क्लिक करेंगे आपको नए पेज पे ले जाएगा और वहाँ जाके आप इजीली अपना जो है ना चेक कर सकते हैं, national insurance record check कर सकते हैं। और national insurance record check करने के लिए आपको वही personal tax account बनाना पड़ेगा। Personal tax account बनाने के लिए आपको मेरी वीडियो देखनी पड़ेगी जो personal tax account पे है, तो आपके लिए साथ में शेयर कर देती हूँ लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में, आप वहाँ जाके आप चेक कर लेना कि भाई वो किस तरह बनाते हैं। फिर जाके आप अपनी वेबसाइट पे अपने अकाउंट में जाके अपना national insurance record check कर सकते हैं। अब चाइल्ड केयर कॉस्ट के बारे में पूछ रहा है, हम दोबारा अपने टॉपिक पे आते हैं। तो इसमें चाइल्ड केयर कॉस्ट, अगर जो चाइल्ड केयर कॉस्ट देते हैं, जो दोनों मियाँ भी जॉब करते हैं, वो अपने दोनों बच्चों को अगर चाइल्ड जो है नर्सरी में डालते हैं तो उनको हुकूमत जो है ना बेनिफिट ये प्रोवाइड करती है, उनको चाइल्ड केयर कॉस्ट देती है। अब ये सब कुछ हमने कैलकुलेट करने के बाद ये हमारा आ गई इनकम ओल्ड बेनिफिट के साथ। अब इधर हम क्लिक करेंगे तो हमें ये universal credit old वाला और ओल्ड बेनिफिट जो होते हैं ना, working tax credit, child tax credit, housing benefit, उसका भी बताएगा कि कितना आप अर्न करेंगे, यानी कितनी आपकी इनकम होगी टोटल आपकी जो है ना इनकम के साथ मिला के, यानी आपकी सैलरी आपके बेनिफिट को कैलकुलेट टोटल करके आपको इतना आपके पास आएगा। और Universal credit के ज़रिए भी आपको बताएगा कि आपकी डिडक्शन हो के सैलरी के साथ आपके पास कितनी इनकम आएगी। तो अब ये देख रहे हैं ऑल बेनिफिट के ज़रिए आपको इतना Child tax credit मिलेगा, इतना Housing benefits मिलेगा, उसकी कैलकुलेशन भी साथ साथ दी हुई है और लिखा हुआ है अप्लाई। अगर कोई अप्लाई करना चाहता है इसको देख के कि भाई हम अप्लाई कर देते हैं, तो इधर से अप्लाई करके वो आपको इसकी वेबसाइट पे ले जाएगा, आप इसकी वेबसाइट पे जाके वहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, जो भी ऑप्शंस वगैरह है। इसके बाद मैं आपको ये सारी इन्फॉर्मेशन मैं आपको दिखा रही हूँ क्लिक करके, ताकि आपको पता चले कैलकुलेशन कैसे होती है। आपकी नेट अर्निंग इतनी है, आपकी नेट इनकम इतनी है, तो सारा कुछ कैलकुलेट करके आपको टोटल इतना मिलेगा। ठीक है, और जो दूसरी वेबसाइट है उसके दूसरा Universal credit है, सॉरी वेबसाइट में कह रही हूँ, Universal credit है, उसके ऊपर भी वो आपको बताएगा टोटल कैलकुलेट करके कि आप अगर Universal credit जो ओल्ड बेनिफिट ऑलरेडी ले रहे हैं वो भी अगर चेक करना चाहते हैं वो भी चेक कर सकते हैं कि अगर आप ओल्ड बेनिफिट लेने वाले जब Universal credit पे ट्रांसफ़र करेंगे तो उनको कितना मिलेगा। ये एडिशनल सपोर्ट या कोई भी इधर लिंक दिए हुए हैं, अगर आपको कोई एडिशनल सपोर्ट चाहिए तो वो आप यहाँ से जाके अपनी चेक कर सकते हैं।
चेक करने के बाद आप ये सारा कुछ देख लें एक दफ़ा। उसके बाद आप नेक्स्ट पे आपको Universal credit मिलेगा कि Universal credit पे अगर आप कन्वर्ट करते हैं तो फिर आपको कितना बेनिफिट मिलेगा टोटल। तो ये आप देख लें, Universal credit पे जब आप कन्वर्ट करेंगे इतना मिलेगा और बेनिफिट इतना है। एक चीज़ आप ध्यान में रखना कि ये जो है सिर्फ रैंडम मैंने बताया कि आपको इतना ही अमाउंट नहीं मिलेगी, ये याद रखना। हर एक के सर्कमस्टांसेस चेंज होते हैं, किसी का एक बच्चा होता है, किसी के दो बच्चे होते हैं, कोई दोनों जॉब कर रहे होते हैं, कोई बिल्कुल जॉब नहीं कर रहा होता। तो आपके सर्कमस्टांसेस के मुताबिक ये आपको अमाउंट मिलेगी। ये मैंने सिर्फ एक रैंडम सेलेक्ट करके आपको बताया है कि अगर आप इस कैटेगरी में हैं या इस तरह आप करते हैं तो आपको इतना मिलेगा, ठीक है। लेकिन ये टोटली डिफरेंट अमाउंट हर एक को मिलेगी और ये साथ हर एक कैलकुलेशन दी हुई है कि आप कैलकुलेशन से पता चल जाएगा कि एडल्ट कितना मिलेगा, चाइल्ड एलिमेंट कितना मिलेगा, हाउसिंग एलिमेंट कितना मिलेगा, आपकी सैलरी कितनी डिडक्ट होगी और कितना आपको एंड पे ये अमाउंट मिलेगी। सारा कुछ लिखा है। चाइल्ड बेनिफिट कितना मिलेगा, और हो सकता है बाज़ लोगों को चाइल्ड बेनिफिट ना मिले, बाज़ लोगों की इतनी सैलरी होती है वो ना एलिजिबल होते हैं चाइल्ड बेनिफिट के लिए ना क्रेडिट के लिए, ठीक है। अब ये मैं आपको जॉब सीकर अलाउंस के लिए ले गई हूँ कि जिन लोगों की जॉब चली जाती है, जो पहले जॉब कर रहे होते हैं लेकिन एकदम से जॉब चली जाती है बाज़ औक़ात, तो वो जॉब सीकर अलाउंस अप्लाई कर सकते हैं। इसके ऊपर मैं एक अलग वीडियो बनाऊँगी, ये सिर्फ जस्ट आपको ओवरव्यू कराने के लिए कि आप एक नज़र देख लें इसमें क्या क्या होता है, कौन एलिजिबल होते हैं, कौन एलिजिबल नहीं होते, क्या कैटेगरी होती है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, कितने पैसे मिलेंगे। तो ये सारा कुछ आपको ओवरव्यू देने के लिए है। और इसमें जो है national insurance credit क्या होता है, पेंशन क्रेडिट क्या होता है, सारा कुछ इसमें मैं आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में कवर करूँगी। और आप इसको लाजमी देखना, मेरी इस वीडियो को भी कंप्लीट देखना और जो नेक्स्ट वीडियो आएगी जो इससे रेलिवेंट होगी उसको भी आप लाजमी देखना। अब आपको एक चीज़ मैं बता दूं कि जो लोग अप्लाई करते हैं benefits वगैरह, जिनकी सेविंग 16,000 से ऊपर है वो अप्लाई नहीं कर सकते, ठीक है। benefits किसी भी किस्म का बेनिफिट अप्लाई नहीं कर सकते, ख़ास तौर पे Universal credit या ऑल बेनिफिट अप्लाई नहीं कर सकते, या किसी की सैलरी इतनी ज़्यादा है दोनों मियाँ बीवी की मिला के, क्योंकि जब आप कपल होते हैं तो दोनों मियाँ बीवी की सैलरी मिला के वो एक काउंट करते हैं, क्योंकि दोनों मियाँ बीवी ही जो है ना ये अलाउंस ले रहे होते हैं। तो उनके अलाउंस की वजह से आपको, यानी आपकी सैलरी ज़्यादा होने की वजह से बाज़ औक़ात आपको एलिजिबल नहीं होते। आपका जो एंड रिज़ल्ट होगा जब आप अप्लाई करेंगे इसको, आप देखेंगे कैलकुलेटर में, हो सकता है आपको ज़ीरो मिले या आप अप्लाई नहीं कर सकते। वो सारी कैलकुलेशन के मुताबिक आपको बता देगा। ये गवर्नमेंट ने बहुत अच्छी वेबसाइट दे दी है ताकि जिन लोगों को नहीं पता ये उनको बताने के लिए कि आप अप्लाई करने से पहले अगर आप चाहते हैं या आप इस सर्कमस्टांसेस से गुजर रहे हैं तो आप वैसे अप्लाई करने से पहले या किसी के पास जाने से पहले एक ऑनलाइन जाके अपना कैलकुलेशन ज़रूर कर लें। ये बिल्कुल फ्री है, free of cost है, इस पर कोई चार्जेस नहीं है तो कि आपको कोई इनकम देनी पड़ेगी, वो पैसे लगेंगे या आपकी कोई डिटेल ये ले लेंगे, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। ये बिल्कुल 100% सेव है। और ये फिर आपको बता रही हूँ कि ये रैंडम मैंने सेलेक्ट किए थे, अमाउंट भी, बच्चे भी और नाम भी, डेट ऑफ बर्थ भी, कोई भी लिंक नहीं करता किसी से, ठीक है। तो ये हमेशा याद रखना।
कि आप कहें कि ये इन्होंने बताया तो हमें इतना ही मिलेगा, ये या वीडियो फेक है या वीडियो में सही इन्फॉर्मेशन नहीं दी हुई। तो इस चीज़ का आप बिल्कुल ख्याल रखें, ऐसा कुछ भी नहीं है। हमारा मकसद आपको पूरी पूरी इन्फॉर्मेशन देना है, कोई मिसगाइड करना नहीं होता। तो प्लीज़ मेरी वीडियो एंड तक लाजमी देखना, लाइक करें, सब्सक्राइब करें और मोर वीडियोस के लिए प्लीज़ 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 कमेंट्स में आप लाजमी बताया करें कि भाई कैसी वीडियो लगी। उतनी देर के लिए आपसे मैं इजाज़त मांगती हूँ। नेक्स्ट वीडियो के लिए मैं आप लाइक कर लें ताकि आपको नेक्स्ट वीडियो मिलती रहे। ओके, अल्लाह हाफिज़। दुआओं की दरख्वास्त, टेक केयर।